हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 11 के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके application not install problem solution के बारे में। ओके सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। कोई ऐप अगर आप लोगों के फ़ोन में इंस्टॉल नहीं हो रही तो क्या करें? फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है आप लोगों को, आप लोग अपने फ़ोन में एक चीज़, सबसे बड़ा रीज़न मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पे कि हमारे फ़ोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल क्यों नहीं होती। सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है इसका, वर्जन का। फॉर एग्जांपल हमारा फ़ोन एंड्रॉयड ट्वेल्व में काम कर रहा है, अब कोई ऐप हम ऐसी इंस्टॉल करें जो कि सिर्फ एंड्रॉयड इलेवन के लिए अभी बनी है, ट्वेल्व के लिए नहीं बनी, तो जाहिर सी बात है वो हमारे फ़ोन में काम नहीं करेगी। तो वर्जन का मेनली यहाँ पे प्रॉब्लम आते रहता है। बट आप लोग अगर प्ले स्टोर यूज़ कर रहे होगे तो प्ले स्टोर में आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी ऐप इंस्टॉल करने में, क्योंकि प्ले स्टोर में आप लोग को ऐसी ऐप शो करता है जो आप लोग के फ़ोन में चल सकती है, बाकी शो नहीं करता, ठीक है ना। एंड हाँ, ए पी के वगैरह आप लोग इंस्टॉल नहीं कर पा रहे अपने फ़ोन से, तो आप लोग सेटिंग्स ओपन करें, सर्च बार पे क्लिक करें और हमें यहाँ पे अननोन सर्च करना है। ओके, इंस्टॉल अन्य ऐप्स पे हम यहाँ पे क्लिक कर दिए। ओके, ये आ गया, इंस्टॉल अन्य ऐप्स पे क्लिक कर दिया हमने। एंड uh, जितने भी हमारे फ़ोन में सोर्सेस रहते हैं जहाँ से हम एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, सिंपली फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे बात करें क्रोम की। अब अगर हमें कोई भी क्रोम से ऐप को इंस्टॉल करना है तो अलाउ फ्रॉम this source को यहाँ से ऑन कर देंगे और अब हम अपने क्रोम से एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अन्य सोर्स को अलाउ कर देना है। बाकी अगर वर्जन की दिक्कत आ रही है आप लोग के फ़ोन में, कोई ऐप ऐसा है जो कि वर्जन के हिसाब से काम नहीं कर रहा, तो गूगल कर सकते हैं, ए पी के वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग को और भी कोई दिक्कत आती है एप्लीकेशन इंस्टॉलिंग से रिलेटेड तो आप लोग हमें कमेंट्स या फिर इंस्टाग्राम कर सकते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। Jai Mata Di.